इंडियन रेलवेज ने कोरोना वाइरस के कारण लगे लॉकडाउन में फसे लोगों के लिए राहत की खबर देते हुए एक जुन से 200 पैसेंजर्स ट्रेन को चलाने की घोशना की है गुरुवार सुबा 10 बज़े से टिकेट बुकिंग भी शुरू हो चुकी है ट्रेनों की आरच्षी टिकेटों की बुकिंग और कैंसल कराना अब डाक घरों, यात्रे टिकेट सुविधा, केंद्र और भारत्य रेलवे खान पान और परियतन निगम यानी IRC-TC के ऑथोराइस्ट एजेंटों के माध्यम से बुक की जा सकीगी रेलवे टिकेट रिजर्वेशन करने के लिए लंबी दूरी तै करके रेलवे स्टेशन आने की कोई जरूरत नहीं होगी क्यूंकि रेलवे आपको नजदी की डाक घर में ही ये सभी सुविधाय मोहिया कराएगा इसलिए रेलवे ने डाक विभाग से टाय अब भी किया है रेल मंतरी पियुष गोयल ने इस बारे में ट्वीट करके ये जानकारी दी है कि वहीं जो भी रेल जोन है उनको अपने यहां सोशल डिस्टेंसिंग और सफाई का पुरा ध्यान रखना होगा इसी के साथ आपको बता दे कि कोरोना संकट में हाथसो का सिलसिला थमने का नाम ही नहीं ले रहा है शुक्रवार को महराष्टर में पूने के कुर कुम्ब M.I.D.C. शेत्र में एक केमिकल फैक्टरी में भीशन आग लग गई है घटना की कुछ तस्वीरे सामने आई है जिस इसी के घायल होने की खबर सामने नहीं आई है देखिए ये तस्वीरे किस तरह से भीशन आग लगी हुई है अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें अगर आप लगी हुई है